यहाँ तो बालकों का नाम नहीं है, किंतु अपने श्रीमद् भागवत पुराण में लाद, अनुलाद, संह्लाद और सबसे छोटे का नाम था प्रहलाद। तो श्री प्रहलाद जी महाराज कैसे हैं? बोले बसंतेव महाराज ये ऐसे हैं जैसे मणि नाम इव कौस्तुभ, जैसे मणियों में कौस्तुभ मणि की शोभा है, वैसे इन असुर बालकों में श्री प्रहलाद जी महाराज की शोभा है। जब देवता लोग महाराज बहुत दुखित हुए तो दुखित होकर के देवताओं ने महाराज प्रार्थना की परमात्मा की, और परमात्मा ने आकर के इस असुर का उद्धार किया है। यहाँ महाराज खंभे से पाड़ करके प्रकट हुए नृसिंह भगवान, ऐसा नहीं। यहाँ तो वर्णन ये है कि महाराज चक्र से उन्होंने उसकी गर्दन काट दी। जब हिरण्यकश्यप की चक्र से उन्होंने गर्दन काट दी, उसके मरण के बाद श्री प्रहलाद जी महाराज ने विचार किया। vashisht जी महाराज कहते हैं इन्होंने विचार किया कि हमारा पिता इतना बलशाली था, उसके बाद भी उनसे लड़ नहीं पाया, तो हम भी लड़ नहीं सकते उनसे, हमारा बल नहीं है कि मैं उनसे लड़ूं, तो क्या करें, हम लड़ नहीं सकते। तो कहा इनसे महाराज मैं तो उनसे प्रेम करूंगा। बात यह है महाराज, जीने का ढंग यही है, जीने का ढंग व्यक्ति का ये है कि यदि शत्रु बलवान हो तो मित्रता कर लो उसके साथ, और यदि महाराज कमजोर हो तो परास्त करके उसको हटा दो। नहीं तो महाराज शांति से शत्रु के साथ जीना बड़ा कठिन है, शत्रु के साथ जीना बहुत कठिन है, क्योंकि वह महाराज मौके में रहेगा, जो मौका मिलेगा, कहीं छिद्र मिलेगा तो महाराज वह तुरंत हावी हो जाएगा। तो इन्होंने महाराज क्या किया, चिंत कहा क्या करें, तो पहले दीक्षा ग्रहण की और शुक्राचार्य जी महाराज से दीक्षा ग्रहण करके नमो नारायणेति मंत्रा सर्वार्थ साधका, मंत्र दीक्षा में मंत्र क्या लिया, नमो नारायणाय। हमारे यहाँ महात्मा लोग हम लोग देखते हैं, जैसे शिष्य अपने गुरु जी को, हरिद्वार की परंपरा यही है उस तरफ की, शिष्य बोलेगा गुरु जी को ओम नमो नारायण महाराज जी, तो शिष्य गुरु जी बोलेंगे नारायण, वो बोलेगा ओम नमो नारायण, शिष्य बोलेगा ओम नमो नारायण, तो गुरुजन बोलेंगे नारायण। तो ये ओम नमो नारायण जो मंत्र है महाराज, नमो नारायणेति मंत्र, ये मंत्र कहता बोले सर्वार्थ साधका, ओम नमो नारायणाय, ये सर्वार्थ साधक मंत्र है। और ये मंत्र दे दे करके कहा कि तुम आराधना करो। हरि रासा हरे रुव्योम हर रूपीम हरिम जगत अहम हरि मेधात्मा जातो विष्णुमयो ह्ययम। ये कहते हैं, ये कैसे हरि का ध्यान करते हैं? हरि ही आकाश है, हरि ही पृथ्वी है, हरि ही जल है। ये जल जहाँ जहाँ है हरि रूप है, और हरि ही महाराज जगत रूप है, हरि पृथ्वी रूप है, सारा जगत ही विष्णुमय है। और जब सारा जगत विष्णुमय है तो मैं भी विष्णु रूप ही हूँ। इन्होंने महाराज ऐसी आराधना का क्रम यहाँ वर्णन किया है। श्री विष्णु पूजयन विष्णुम अविष्णुम पूजयन विष्णुम पूजा फल भाग भवेत विष्णुर्भूत्वा यजेत विष्णु मयम विष्णुरहम स्थिता। जैसे हम लोग एक बात गुनगुनाते रहते हैं कि पूजा की पद्धति देवो भूत्वा देवम यजेत। पहले जैसे हम देवता की पूजा करते हैं तो स्वयं देवता बने, क्योंकि बिना देवता बने तो हम देवता की पूजा कैसे कर सकते हैं। इसलिए नियम है जिस देवता की पूजा आप करते हैं, मानो ram की आप पूजा करते हैं तो ram जी जैसा तिलक लगाते हैं वैसा तिलक लगाओ, ram जी जैसे माला पहनते हैं वैसे माला पहनो, पूजा के समय वैसे एकदम ज्यों का त्यों। और यदि हम शिव की आराधना करते हैं तो भगवान शिव जैसे त्रिपुंड धारण करते हैं, जहाँ जहाँ त्रिपुंड धारण करते हैं वैसे त्रिपुंड धारण करें, रुद्राक्ष की माला धारण करें। हमने तो महाराज महात्माओं को पूजा करते हुए देखा है हरिद्वार तरफ, गंगोत्री की तरफ, कि पूरे शरीर में रुद्राक्ष धारण किए हुए हैं, पूरे शरीर में। गंगन भी रुद्राक्ष के, यहाँ भी रुद्राक्ष। अभी तो हरिद्वार में हमारी कथा थी कुंभ में, तो एक महात्मा रुद्राक्ष का ही अचला पहनते थे और रुद्राक्ष की ही महाराज एक कुर्ती बना रखी थी और रुद्राक्ष की ही टोपी थी उनकी, मंच पर आकर बैठते थे। बाद में अचला तो नहीं पहनते थे, रख देते थे, किंतु वो जो कुर्ती बना रखी थी वह रुद्राक्ष की थी और वो टोपी भी बना रखी थी वो भी रुद्राक्ष की थी, पूरे शरीर में। और महाराज नियम भी विष्णु पुराण अपने शिव पुराण में इसका वर्णन है कि कितने रुद्राक्ष के दाना आपके शरीर में हो तो कैसे रूप हो। एक लाख दाना यदि किसी के शरीर में लग जाते हैं तो साक्षात रुद्र स्वरूप होता है। उसके दर्शन से जो शिव के दर्शन का फल है वही उस रुद्राक्षधारी व्यक्ति के दर्शन का फल है। शिव पुराण में तो बहुत महिमा है उस ढंग की। ऐसे महाराज ये क्या करते थे, अविष्णुम पूजयन विष्णुम, यदि हम विष्णु नहीं हैं उनकी पूजा करने के लिए तो क्या है, तो बोले विष्णुवत, जैसे विष्णु हैं वैसे महाराज हम पूजा का पूजा करें। विष्णुर्भूत्वा यजेत विष्णुम अयम विष्णुरहम स्थितः, वह विष्णु होकर के ही माना पूजा करते हैं, मानसिक पूजा में चिंतन करते हैं। यहाँ तो महाराज ऐसा चिंतन वर्णन किया गया है, आज मैं प्रातःकाल ये चिंतन पढ़ रहा था तो इतना गौर से देखो, मानसिक पूजा करने के लिए ये बाह्य पूजा की अपेक्षा ज़्यादा सजगता की जरूरत है। मानसिक पूजा बहुत सजग व्यक्ति कर सकता है, सब मानसिक पूजा नहीं कर सकते हैं। बाहर वाली पूजा तो महाराज बिना मन के की जा सकेगी, किंतु आप जरा विचार करो, हम मानसिक आरती करने वाले हों और आरती सामने रख लें और मनी राम जी चले जाएं भंडारे में, तो फिर आरती जलेगी? आरती नहीं जल पाएगी, आरती हो ही नहीं पाएगी, आरती रह गई। उसमें तो एक सेकंड के लिए भी हमारा मन कहीं जा नहीं सकता है। तो ये मानसिक पूजा करते हैं, तो मानसिक पूजा करते करते ऐसे चिंतन करते हैं श्री प्रहलाद जी महाराज, आपको मैं क्या निवेदन करूं कि इधर भूदेवी बैठी है, हमारे इधर श्रीदेवी बैठी हैं, और ऐसे हमारा गरुण सेवक है, सारा का सारा ध्यान वही क-, ये एंग्रोपासना ही हो गई। एंग्रोपासना महाराज जी हो गई। इन्होंने ऐसी उपासना की, ऐसी उपासना की कि स्वयं विष्णु रूप हो गए। इनका आकार भी श्री प्रहलाद जी महाराज का विष्णु रूप हो गया। आपको क्या कहें, इनकी आराधना का प्रभाव इतना पड़ा है, इतना पड़ा है कि इनके सेवक भी उसी रूप के हो गए, ये सेवक भी उसी चिंतन में लग गए, किंतु ये देवता घबरा गए। देवताओं ने सोचा महाराज ये मामला क्या है, ये असुर भी यदि सुर बन जाएंगे महाराज तो निश्चित रूप से गड़बड़ हो जाएगा। और यह चिंतन करके महाराज ये भगवान के पास में गए और भगवान से जा कर के इन्होंने स्तुति की। स्तुति करके इन्होंने कहा कि पता नहीं महाराज ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये किस प्रकार से एक आराधना कर रहा है, क्यों आराधना कर रहा है, क्योंकि असुर का इस प्रकार से आराधना करना को समझ में नहीं आ रहा है। कोई छल है कि प्रपंच है, ये चाहता क्या है। ये महाराज भोगी व्यक्ति, आप लोग नाराज मत होना, भोगी और लोभी ये दोनों बहुत शंकालु होते हैं। यदि हमारे चित्त में शंका का बहुत संचार होता है तो समझ जाना कहीं न कहीं हमारे चित्त में भोग के प्रति बहुत राग है। भोगी व्यक्ति और रोगी व्यक्ति, योगी अपने भोग के प्रति आकर्षण हो उसका, तो निश्चित रूप से वह शंकालु होगा। अब महाराज कई लोगों को इतना शंका से ग्रसित देखते हैं तो मैं दंग रह जाता हूँ। दो व्यक्ति यदि बात कर रहे हों तो उनको लगा शायद मेरे मतलब भी कर रहे हैं। हमारे कई मित्र महात्मा हैं महाराज, ऐसी शंकालु चित्तवृत्ति है कि मैं आपको क्या कहूँ।
तो महाराज व्यक्ति को होता है कहीं ये कोई यंत्र महाराज मंत्रणा बनाकर कहीं हमारा भोग न छीन ले, हमारी सुविधा न छीन ले, हमारा सम्मान न छीन ले, हमारी प्रतिष्ठा न छीन ले। तो जिनके जीवन में महाराज बहुत ज़्यादा शंका हो, याद रखिएगा, तो समझ जाना कि कोई चित्त में रोग लग गया है। ये चित्त का ही रोग है जो दूसरों पर शंका का आरोप लगता है। तो ये देवता लोग तो नंबर वन के भोगी हैं महाराज, ये सबसे जल्दी घबराते हैं। कोई महात्मा यदि साधना के लिए बैठता है तो सबसे पहले डर यदि किसी को लगता है तो इस बावरे इंद्र को ही लगता है। सबसे जल्दी यदि गद्दी किसी की हिलती है तो इंद्र की ही गद्दी हिलती है, क्योंकि उसको अपनी गद्दी की परवाह रहती, कहीं हमारी गद्दी को तो नहीं चाह रहा है। तुलसीदास जी महाराज ने तो इतना बढ़िया <laughs> प्रयोग किया है। हमारे संत प्रवर तुलसीदास जी महाराज तो कहते हैं, सूख हाड़ लई भाग जनु स्वान निरख युवराज। अरे जो महाराज साधना आराधना में लगा है वो भोग का, स्वर्ग का भोग क्या चाहेगा? वो तो महाराज इंद्र की दशा तो ऐसी जैसे कोई कुत्ता, और सच में बात महाराज भोगी की बात ही यही है। भोगी व्यक्ति अपनी महाराज हड्डी चबा कर ही तो रस निकाल रहा है। कहाँ रस है भोग में? जो भोग का है अपनी हड्डी चबा करके अपने अपने मसूड़ों से रक्त निकलता है, और उस भोगी को समझ में आता है कि इससे रक्त निकल रहा है। और यदि महाराज की कोई देखता है आता हुआ साथ कुत्ता, किसी ने देखा कि सिंह भी आ रहा है तो हड्डी लेकर भागता है कहीं सिंह छीन न ले। अरे बाबरे, सिंह को इससे क्या लेना देना। जो आराधना साधना भगवत आराधना में लगा है, भगवान ने महाराज इनको समझाया है और समझा करके कहा तुम लोग चिंता मत करो। प्रहलाद जी महाराज दूसरा कोई उद्देश्य इनका नहीं है, मेरी प्राप्ति के लिए ही ये आराधना कर रहे हैं। और भगवान स्वयं श्री प्रहलाद जी के सामने प्रकट हुए और प्रहलाद जी महाराज ने आठ श्लोकों में, बहुत प्यारे श्लोक हैं, आप लोग मूल में इनको पढ़िएगा, बहुत प्यारे आठ ही श्लोक है। मुझे तो लगा कि ये श्लोक इतने प्यारे, भगवत स्तुति के लिए निर्गुण आराधना है, बहुत प्यारे भाव इन्हें व्यक्त किए हैं और भगवान ने फिर इनको अपना ही बोध कराया है। तो कैसे ये आराधना करते हैं भगवान की और कैसे भगवान बोध कराते हैं, इसकी चर्चा नारायण सायंकाल होगी। सायंकाल गाधी चरित्र भी होगा और जितने चरित्र हो सकेंगे। हमारा तो संकल्प पूरा करने का पहले से ही नहीं था कि पूरा हो, क्योंकि जीवन भर का काम तो कुछ दूसरा है नहीं, यही काम करना है। आप मैया चिंता मत करो, हम सुनाएंगे आपको पूरा पूरा सुना देंगे। ये आज भले ना सुना पाए, बाद में सुना देंगे, पूरा ग्रंथ हो जाए। क्योंकि कभी हम चाहे, पहले तो मेरे मन में आया कि मेन मेन प्रसंग लेकर के सुना दें, क्योंकि अठारह हजार श्लोक श्रीमद् भागवत महापुराण में वो भी सात दिन में पूरे नहीं होते हैं। इसमें तो बत्तीस हजार श्लोक हैं, तो सात दिन में पूरे होने का कोई सवाल था ही नहीं। तो मुझे लगा कि महाराज ये अगर थोड़ा थोड़ा लेकर के हम सुनाएंगे तो लोगों को पूरा ग्रंथ नहीं मिल पाएगा। तो जितना ग्रंथ अभी मिल जाए, तो क्रम वाई क्रम लगभग लिए हैं अभी तक हमने, तो जितने क्रम वाई क्रम हुए इतना ले लिए, और दूसरे कहीं जगह आयोजन रखेंगे फिर, क्योंकि इससे बढ़िया तो कोई नहीं। हमको दो जजमान और मिल गए हैं भाई, दो जजमान yog vashisht के और तैयार हो गए हैं। एक तो कल ही कोई निमंत्रण देकर गया है, तो मैंने कहा कि भाई बेईमानी तो ये होगी कि हम ये पहले वाले नहीं सुनाएंगे, लास्ट वाले सुनाएंगे। तो कहा लास्ट वाले सुनने के लिए आप तैयार हो तो हम सुना सकेंगे। उन्होंने कहा लास्ट वाले सुन लेंगे, तो वहाँ बनेंगे तो यंत्र से तैयार तो हो जाएंगे, तो बाद में पूरा सुनने को मिल जाएगा। क्योंकि आज ये यंत्र से जो तैयार होता है प्रवचन, तो कोई yog vashisht यदि सुनना चाहे तो सब सुनने को मिल जाए। अभी सप्ताह के क्रम से मैंने शिव पुराण की कई कथाएं की, किंतु हमको लगा उससे संतोष नहीं मिला। तो करीब आठ साल से महाराज बम्बई में हर साल कथा करते हैं। इस साल नहीं दिया समय, ये गुरु पूर्णिमा का ही समय उनको देते थे, इस साल यहाँ रहने के कारण वहाँ का समय नहीं दे पाए। तो महाराज क्रमशः वहाँ रिकॉर्डिंग हो रही है, तो उसमें चौबीस हज़ार श्लोकों में लगभग हमने पंद्रह हज़ार श्लोकों की व्याख्या कर दी है। तो जिनको सुनने को होता है तो वहाँ से लोड कर लेते हैं। अब मैं धीरे धीरे जैसे क्रम मिलेगा तो पूरा कर देंगे, तो पूरा एक ग्रंथ किसी को सुनने को मिल जाएगा। नहीं तो आजकल ये ग्रंथ कहने वाले लोग उपलब्ध नहीं है, कोई चिंतन करना नहीं चाहता है। हमारे तो महर्षि की कृपा से, उनके अनुग्रह से, उनकी गोद में बैठ करके ये चिंतन करने का अवसर मिल रहा है उनके अनुग्रह से। हम तो अपना भाग्य समझते हैं सच, ये उनकी कृपा ही है। न ऐसे पवित्र ग्रंथ के दर्शन मिल जाएं यही बहुत कठिन था, और वह हमको बार बार चिंतन करने को मिले, कथन करने को मिले, तो ये उनकी कृपा का ही अवसर है, कृपा का ही प्रतिफल है। तो सायंकाल गादी आदि का चरित्र आपको सुनने को मिलेगा, ये विशेष चरित्र, उसका जरूर आप आनंद लें। अंत में अपने आराध्य के पावन चरणों में हमारी प्रार्थना है, हमारी मति, हमारी रति, हमारी गति एकमात्र उनके ही पावन पवित्र चरणों में बनी रहे। गति हमारी यही प्रार्थना है। अंत में उन्हीं के चरणों में बारंबार वंदन करता हुआ, उनकी वाणी उन्हीं के चरणों में समर्पित करता हुआ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलो भक्तवत्सल भगवान की जय, सद्गुरुदेव भगवान की जय, vrindavan बिहारी लाल की जय, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे।
ram नाम अति मीठा है, कोई गा के।